तो हमारा टॉपिक पता है क्या है? हमने लास्ट क्लास में पहले एक बार बता दूं हमारा टॉपिक क्या चल रहा है। हमारा death of partner. Death of partner के केस में सबसे मेन पॉइंट्स था कि हमें इसका प्रॉफिट निकालना होता है। और प्रॉफिट निकालने की ज़रूरत पता है क्यों आ पड़ी थी? क्योंकि पार्टनर जो है वो किसी भी टाइम डेथ हो जाती है उसकी, किसी भी टाइम, यानी वो एंड ऑफ द ईयर नहीं होता, कहीं ईयर के बीच में हो जाता है, कहीं भी हो जाए। तो जिसकी वजह से जिस पार्टनर का डेथ हुआ है उसके फैमिली वाले, उसके फैमिली वाले हमसे डिमांड करेंगे कि इस पार्टनर का जिसका डेथ हुआ है उसका हिस्सा मुझे दे दो। अब इसका हिस्से में क्या-क्या मिलेगा? इसे कैपिटल मिलेगा, और क्या मिलेगा? गुडविल मिलेगा, और क्या मिलेगा? रिजर्व मिलेगा, और क्या मिलेगा? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा, और क्या मिलेगा? उसके हिस्से का प्रॉफिट भी मिलेगा। तो प्रॉफिट तो हम ईयर एंड में तो वो उसकी डेथ हुई नहीं, तो इसलिए ईयर के बीच में जब कभी भी होता था तो हम इसका प्रॉफिट निकाल लेते थे। प्रॉफिट निकालने के कितने तरीके देखे थे हमने? दो। दो तरीके कौन से थे? एक on the basis of sales और एक on the basis of last year profit या एवरेज प्रॉफिट बोल लो, इस तरीके से हमने देखा था, ठीक है ना। अब हमारा बारी आ गया कि इसको टोटल पैसा कितना देना है, हम उसकी बात करेंगे। <clears throat> तो टोटल पैसे कितने देने हैं उसकी हम बात करते हैं। तो सबसे पहले ये मैंने एक अकाउंट बनाया है आपके सामने जिसका नाम है जेड कैपिटल, और जेड कैपिटल के अंदर सबसे पहले उसका हिस्सा तो कैपिटल दे दो। कैपिटल का मतलब उसका बाय बैलेंस, बैलेंस बीडी जो भी होगा उसको मिल गया। मैं मान रहा हूं जेड की डेथ हो गई, वो डाल दिया मैंने, कोई दिक्कत। और क्या मिलेगा इसको? गुडविल मिल जाएगा। गुडविल किस रेशियो में मिलेगा? गेनिंग रेशियो में, ठीक है ना। तो कुछ बातों को आपको जान लेना है। किन बातों को जानना है वो ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है आपको समझना। जो मैं पॉइंट्स लिख रहा हूं ये पॉइंट बहुत काम आने वाला है। ज्यादातर बच्चे यही बार-बार क्वेश्चन पूछते हैं, तो मैं पहले ही लिख देता हूं जो पूछोगे बाद में। हमारा जो कैलकुलेशन जाता है ना, जब पार्टनर को देते हैं तो दो प्रकार की चीजें हैं। कुछ चीजें ऐसे हैं जो कि छह महीने के अगर डेथ होता है तो छह महीने के हिसाब से देंगे, कुछ चीजें ऐसी है। और कुछ चीजें ऐसी है जो कि छह महीने नहीं पूरे साल का ही देना पड़ेगा। और तो क्या-क्या चीजें हैं टाइम के हिसाब से मैंने यहां लिख दिया टाइम बेसिस मैंने आ, और देंगे किसको? हम देंगे डिसीज पार्टनर executor को देंगे। तो सबसे पहले पॉइंट नंबर या जो आ, इसको ऐसे कर लेते हैं, not divide बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नॉट डिवाइडेड इनटू टाइम, जिसे टाइम के हिसाब से नहीं बांटा जा सकता। क्या क्या हो सकता है सर जिसे टाइम के हिसाब से नहीं बांटा जा सकता? सबसे पहला कैपिटल, बिल्कुल टाइम के हिसाब से नहीं बटेगा, जितना है वो पूरा मिल जाएगा। दूसरा क्या हो सकता है? गुडविल। ये जो गुडविल होता है ना वो करंट ईयर के हिसाब से नहीं होता, जो पिछले सालों में कभी मेहनत किया था उसके अकॉर्डिंग जो होता है वो गुडविल होता है। तो गुडविल भी किसके हिसाब से होगा? लास्ट ईयर के हिसाब से। तो क्या इसको अगर वो पार्टनर छह महीने बाद डेथ होता है तो क्या छह महीने सिक्स बाई ट्वेल्व करना पड़ेगा इसको? नहीं करना पड़ेगा। नंबर थ्री रिजर्व। रिजर्व क्या होता है सर? रिजर्व होता है जो हमने पहले कभी कमा के इकट्ठा किया हो, तो इसको भी टाइम के हिसाब से नहीं बांटेंगे। छह महीने तो कोई बात नहीं, ये तो पूरा ही उसी ने कमाया है ना। इसके बाद नंबर चार वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व, इसको भी नहीं करेंगे टाइम के हिसाब से। नंबर पांच इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व आईएफआर, इसको भी टाइम के हिसाब से कुछ भी हमें डिस्ट्रीब्यूट नहीं करना है। ये तो हो गया जो पार्टनर्स कैपिटल के अंदर कहां जाएगा बताइए, क्रेडिट में होगा डेबिट में होगा? क्रेडिट। और नंबर छह मैं लिख देता हूं profit and loss, profit and loss को भी टाइम के हिसाब से नहीं बांटा जाएगा अगर वो हो ऑन सेल्स। किस पे हो? सेल्स, या फिर लास्ट ईयर का हो, या ऑन सेल्स लिख देता हूं। अगर सेल्स पे होगा तो उसमें टाइम का कोई मतलब नहीं है। प्रॉफिट, जिसको हम प्रॉफिट को क्या बोलते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस, कौन सा account? Suspense account, profit and loss suspense account. अब कुछ बातें हमें यहां पे वो देखनी है जिसको कि हम टाइम के हिसाब से क्या कर सकते हैं, बांट सकते हैं, जो कि divided, divided according to time, divided according to time. इसका मतलब क्या हुआ, जिसे हम समय के हिसाब से तोड़ना पड़ेगा। क्या क्या हो सकता है समय के हिसाब से जिसे हमें ब्रेक करना पड़ सकता है, उसके अंदर सबसे पहले नंबर वन हम बात करेंगे। तो नंबर वन है हमारा यहाँ पे क्या, सबसे पहले profit and loss suspense. Sir कौन से वाला, जो गिवन किस पे हो, एवरेज लास्ट ईयर प्रॉफिट पे, जो हम लास्ट ईयर का प्रॉफिट हो, या एवरेज मैं लिख देता हूं वो ज्यादा बेटर रहेगा। कौन से वाला, एवरेज प्रॉफिट, इसको टाइम के हिसाब से लेना है। नंबर दो, क्योंकि भाई अगर उसका करंट ईयर का प्रॉफिट अगर एवरेज प्रॉफिट के हिसाब से, तो हमने देखा था कैसे टाइम से निकालते हैं। दूसरा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, अब छह महीने तक उसने काम किया, छह महीने बाद चला गया वो, तो हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो कैलकुलेट करेंगे वो किस पे करेंगे, छह महीने का ही निकालेंगे। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के बाद नंबर तीन इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, इसको भी हम किसके हिसाब से लेंगे बताओ, टाइम जितने महीने के लिए पार्टनर ने यूज किया उतने महीने का होगा। नंबर चार की बात करें तो नंबर चार सैलरी है ना, अगर तीन महीने काम किया है तो तीन महीने का सैलरी, और चार महीने काम किया है तो चार महीने का सैलरी मिलेगा। और क्या हो सकता है, नंबर पांच की बात करें तो कमीशन, कमीशन को भी किसमें फैक्टर कर देंगे हम, टाइम के हिसाब से फैक्टर कर देंगे। तो ये कुछ आइटम मैंने पांच छह आइटम वो लिखे हैं जिसको टाइम के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट नहीं करना, उसके रेशो में कर देना। देखो रेशो में तो ये तो क्या होगा, टाइम के हिसाब से भी होगा, रेशो भी होगा, लेकिन ये सिर्फ क्या अप्लाई होगा हमारा, रेशो, रेशो अप्लाई होगा। अभी हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले देखो मैं यहाँ पे क्या क्या लिखने वाला हूँ, क्या क्या मिलेगा उसे, मैं पहले वो बातें लिख दूं। किसको, जेड को। तो जेड को उसका कैपिटल मिल गया। दूसरा गुडविल की बात करते हैं तो गुडविल पता है कौन देगा, अगर हमारे तीन पार्टनर है एक्स वाई जेड है, तो जेड जाता है तो कौन देगा, एक्स और वाई। तो यहां पे आ जाएगा एक्स कैपिटल, और किस रेशो में, गेनिंग रेशो में। एक चीज यहां पे और लिखना भूल गया, मैं लिख देता हूं पॉइंट नंबर सेवन, रिवैल्यूएशन प्रॉफिट, इसको भी रिवैल्यूएशन प्रॉफिट, इसको भी हम टाइम के हिसाब से नहीं बांटेंगे। समझ में आई बात आपको? अगर निकालने की जरूरत पड़ी तो। ये तो हो गया हमारा क्या, बताओ ये दोनों जो लिखा है ये क्या है, मैं शॉर्टकट में लिख देता हूं यहां पे गुडविल, है ना, ठीक है। इसके बाद और क्या इसके अकाउंट में जाएगा भाई, गुडविल के बाद रिजर्व जाएगा, इसी को मिलेगा ना। रिजर्व के बाद और क्या जा सकता है इसके अकाउंट में, वर्कमैन, और क्या जा सकता है, ये सारी चीजें वही तो लिखा है जो इसके अकाउंट में जाएगा, आईएफआर। कैसे जाएगा ये, रेशो में, किस रेशो में, ओल्ड रेशो में। और क्या जा सकता है, profit and loss suspense, profit and loss suspense. और क्या मिल सकता है इसे, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। देखो या तो ये वाला प्रॉफिट एंड लॉस सस्पेंस आएगा या तो ये वाला आएगा, तो मैंने एक ही लिख दिया, अब जो भी हो सकता है वो डाल देंगे। और क्या जा सकता है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कहां आएगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग डेबिट में आ जाएगा। और क्या है, सैलरी, तो बाय सैलरी, और आपको पता ही है जैसे मैंने पहले ही लिख दिया, और कमीशन भी है, है ना।
और रिवैल्यूएशन का profit by RP, revaluation profit. और यहाँ पे ना रिवैल्यूएशन का ना लॉस होगा तो किधर आ जाएगा? डेबिट में आ जाएगा। और डेबिट में क्या आ सकता है? गुडविल रिटर्न ऑफ, जो बैलेंस शीट में होगा। और क्या आ सकता है? एडवर्टीजमेंट, याद है ना, एडवर्टीजमेंट सस्पेंस। और क्या आ सकता है? प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट बैलेंस अगर बैलेंस शीट के अंदर दे रखा है, यानी पुराना प्रॉफिट अगर बैलेंस शीट में है तो वो profit and loss debit balance. ठीक है, अब बताओ यहां ये पार्टनर तो चला गया तो इसके लिए बैलेंस सीडी लिख दे? नहीं। यहां पे कैश लिख दे? नहीं, क्योंकि मर गया, देंगे कैसे इसको? कैश लिखने का मतलब हमने जेड को दे दिया, लेकिन अभी तो जिंदा ही नहीं है। अगर मैं यहां पे लिखता हूं टू बैलेंस, टू बैलेंस, समझना सीडी, तो इसका मतलब ये जिंदा है, ये आगे काम करेगा। अब इसका भूत तो कर नहीं सकता काम। अगर मैं यहां पे क्या लिख दूं इसको काट के बैंक, अभी भी ये जिंदा है, इसको देंगे पैसे, लेकिन ये तो मर चुका है, तो यहां क्या लिखें? बाय टू रिश्तेदार, रिश्तेदार को ही तो पैसे देने हैं, तो क्या लिखना पड़ेगा? रिलेटिव्स होगा। लेकिन रिलेटिव्स को ना अकाउंट्स के अंदर बड़ा ही एक अच्छा वर्ड बोला जाता है, executor. क्या बोला जाता है? executor. तो यहां लिखेंगे टू executor, executor. समझ में आई बात आपको? तो executor कौन है बताओ? उसका रिश्तेदार, कोई भी हो सकता है, भाई बहन बच्चा, कोई भी हो सकता है, एनीवन जो कि लीगल रिप्रेजेंटेटिव में आएगा। तो पहले यहां तक देखिए एक अकाउंट और बनाना है हमें, क्योंकि ये तो अभी उसके पास पैसे पहुंचे नहीं ना। रिश्तेदार को भी पैसे अगर हम दे रहे हैं तो क्या होना चाहिए? आप सिंपल सी बात बताइए, अगर मैं रिश्तेदार को भी पैसे दे रहा हूं तो बैंक तो कम होना चाहिए, इससे बैंक तो कम हुआ नहीं, बैंक कम करना है। यहां बैंक लिख नहीं सकते, अगर यहां बैंक लिखेंगे तो क्या होगा, इसका मतलब मरा नहीं है ये। तो हमें एक इस अकाउंट को बनाना पड़ेगा और वहां पे पैसे देने पड़ेंगे। अब बताओ मैं अगर उसे पेमेंट करता हूं, सपोज करो पेमेंट करूंगा तो किसको करूंगा मैं, जेड को या executor को? तो एंट्री क्या होगा पेमेंट करने का, कैश क्या हो जाएगा कम, और executor क्या हो जाएगा खत्म, डेबिट। तो executor account debit to cash account. तो executor को पेमेंट करना है ना, तो चलिए executor की भी मैं पेमेंट की अभी बात करूंगा। एक और अकाउंट बनाना है जो मैं बना देता हूं आपका, इस साइड में ही बना लेंगे एक अकाउंट और, कोई दिक्कत नहीं है। पहले यहां तक देखिए समझ में आया, एक अकाउंट और बनेगा, कौन सा अकाउंट बनेगा, executor account. क्यों बना रहे हैं पता चल रहा है, बिल्कुल ठीक, क्यों बना रहे हैं ये भी हमें पता चल गया कि क्यों बनाया जा रहा है। तो चलिए हम बना लेते हैं एक executor, और दो लाइनों का अकाउंट होता है बेसिकली ये executor, ध्यान देना, यही बना लेते हैं नीचे, नीचे जल्दी समझ में भी आ जाएगा।
मैं इसमें रीवैल्यूएशन अकाउंट नहीं बनेगा ना?
रीवैल्यूएशन, रीवैल्यूएशन पता है बनाना पड़ेगा। अगर कोई एसेट्स और लाइबिलिटी रीवैल्यूड हो रहा होगा तो, नहीं अगर हो रहा तो जरूरत नहीं है, मैक्सिमम केस में नहीं होगा, ठीक है ना। अगर, अगर कोई एसेट्स और लाइबिलिटी को दोबारा वैल्यूएशन करना है तो यू हैव टू प्रिपेयर। और कैसे प्रिपेयर करना है, जैसे आपने रिटायरमेंट में सीखा था, जैसे आपने एडमिशन में सीखा था, सेम वैसे ही, ठीक है ना। तो ये मैं बनाने जा रहा हूं executor, executor account, क्या लिखेंगे, particular amount, particular amount. Sir ध्यान देते हैं इसमें, और पर्टिकुलर अमाउंट के साथ, वैसे यहां भी बना सकता था चाहता तो मैं, है यहां दिख रहा है ना, ठीक है। अब ये अकाउंट इधर है, जब किसी अकाउंट को कहीं और ट्रांसफर करते हैं तो ये बाय में आ जाता है, लेकिन बाय साइड में executor में executor तो आ नहीं सकता, तो यहां आएगा बाय साइड में जेड कैपिटल, समझे बात। और अब पेमेंट कर देंगे, यहां से यहां पहुंच गया, अब पेमेंट करेंगे, पेमेंट किसमें हो जाएगा, टू बैंक या कैश में। अगर मेरा एक लाख था और एक लाख के एक लाख पेमेंट कर दिया तो कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं। अगर मैंने एक लाख में से पचास पेमेंट किया तो बाकी क्या बन जाएगा, executor लोन। क्या बन जाएगा, executor लोन। समझ में आई बात आपको? पहले देखिए फिर से, शायद कुछ बच्चों के यहां विजुअल में दिक्कत हो सकती है, वो चीज मैं एक बार चेक कर लूं। आ, जिनको एप्लीकेशन पे कोई थोड़ी बहुत दिक्कत आ रही है विजुअलाइज में तो वो शिफ्ट हो जाए यूट्यूब पे, वहां क्लियर दिख रहा है, ठीक है। तो हमारा कौन सा अकाउंट है, एक है जेड कैपिटल और एक है executor. अगर मैं जेड कैपिटल की बात करूं तो इधर सारा जो जेड को मिलना है वो, लेकिन यहां पे दो बातें ध्यान देनी है। कौन-कौन सी बातें ध्यान देनी है? कुछ ऐसे पॉइंट्स है जिसको कि हमें टाइम के हिसाब से नहीं डिवाइड करना, उसे पूरा पूरा देना है उसके रेशियो में। कुछ ऐसे फैक्टर हैं जिसको टाइम के हिसाब से डिवाइड करना पड़ सकता है। अब टू साइड में भी ये लिख दिया, ये जितने भी आइटम है इसमें से इसको टाइम के हिसाब से डिवाइड करेंगे, इसको नहीं करेंगे, इसको नहीं करेंगे और इसको नहीं करेंगे। और जो पैसा होगा कहां चले जाएगा, executor account में। executor से हमने यहां पे ट्रांसफर कर दिया, executor दिख रहा है हर किसी को। जैसे ही executor लिखा तो इसको पेमेंट जब करेंगे तो किस नाम से करेंगे, बैंक या कैश, और बाकी किस में आ जाएगा, executor लोन में। बताइए कोई समस्या?
मैं जेड कैपिटल वहाँ पे executor नहीं है।
अब executor में executor नहीं लिख सकते ना। अब जनरल एंट्री करोगे तो क्या करोगे? मैं, मेरा जनरल एंट्री देखो क्या है कि मैं executor दे रहा हूं, तो एंट्री हो जाएगा Z capital account debit to executor, और executor में जाके क्या लिखेंगे? बाय जनरल एंट्री। देखो ना, जेड को डेबिट करेंगे, खत्म हो गया, जेड मर गया, और कौन जिंदा हो गया? executor क्रेडिट हो गया। अब जैसे ही executor में लेके जाएंगे तो executor account में जाके क्या लिखें? बाय जेड कैपिटल, ठीक है। और इसकी पेमेंट की एंट्री क्या होगी बताओ? executor को पेमेंट करके खत्म करो डेबिट करके, और टू बैंक या फिर कैश। चार नंबर में ये क्वेश्चन आपका मान के चलो हंड्रेड परसेंट आएगा, ऐसा कोई सा साल नहीं है जबकि नहीं आता। इसमें आपको ना तो बैलेंस शीट बनाने की कोई आवश्यकता है, ना ही आपको इसके अंदर कोई रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना। हाँ, जर्नल एंट्री आ सकता है, तो जर्नल एंट्री कैसे करेंगे? इसकी कर देंगे गुडविल वाले की, इसकी कर देंगे हम रिजर्व की, रिजर्व कैसे बांटेंगे? सब कुछ किसको देना है? मरे हुए पार्टनर के नाम से ही। बस जब फाइनल पेमेंट आएगा तो उससे उसके रिश्तेदार को बुला लेंगे, ठीक है ना। फाइनल पेमेंट आएगा तो जैसे मैं सैलरी दे रहा हूं तो सैलरी मरे हुए पार्टनर को ही, कैसे? Salary account debit to Z capital, ठीक है ना। लेकिन जब फाइनल पेमेंट की बात, बात आएगी ना तो हम क्या करेंगे? उसके रिश्तेदार को, क्योंकि फाइनल पेमेंट उसको नहीं दे सकते, हम किसको बुला लेंगे? उसके रिश्तेदार को। उसके रिश्तेदार को क्या बोलते हैं? executor. कौन सा अकाउंट है ये? एक क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे एग्जाम में, आप जवाब देना कि जब पार्टनर का डेथ होता है तो उसमें कौन सा अकाउंट ओपन होता है? कौन सा account?
Profit and loss suspense account.
Profit and loss suspense account. मैंने क्लास में भी बोला था कि भाई बच्चे से जब भी पूछा जाएगा वो झट से executor बताएगा, लेकिन यहां अकाउंट पता है कौन सा ओपन होता है? Profit and loss suspense account open होने का मतलब होता है एंट्री में आ जाना, ये लेजर है ये तो, ठीक है ना। तो कौन सा अकाउंट ओपन होगा? Profit and loss suspense account, याद रखना है। फटाफट से नोट करिए, फिर इस पे एक दो क्वेश्चन देखेंगे और ये खत्म हो जाएगा हमारा। फटाफट से नोट कर लीजिए इसको।